हेलो एब्रिवान वेलकम और वेलकम बैक टो माई चानल सु मैं हूं भारती और आज आप लोग के लिए लेकर आई हूं कहानी बंदिशे इश्ग का एपिसोड नमबर 16 तो चलिए जादा बते ना करते हुए हम कहानी के अगले भाग की तरफ बढ़ते हैं अन्वीक्षा और म्रिगांका एक दूसरे से बात कर ही रहे होते हैं कि तबी एक सर्वेंट के दर्वाजे पर दस्तक देने से उन दोनों की नजर उस पर चाती है म्रिगांका उसकी तरफ देखते हुए बोलती है जी कहिए इसके बदले वो सर्वेंट अपना सिर्ध जुका कर कहती है सम्रिद्धिबाइसा और जमाइसा पधार चुके हैं तो आप छोटी ठकुराइन को लेकर नीचे आ जाईए और इतना कहकर वो नीचे की और चली जाती है वहीं उसकी ये बात सुनकर वे दोनों ही परिशान होकर एक दूसरे की तरफ देखने लगते हैं अन्वीक्षा ये सुन अन्वीक्षा धीमी आवाज में हां कहती है और धीरे से उससे अलग हो जाती है वहीं मरिगांका उसकी आखों की नमी को साफ देख पा रही थी उन दोनों ने ही एक दूसरे को आशवाशन की नजरों से देखा और फिर नीचे की और चले गए वहीं उसी वक्त ठाक कितने रईस हैं सबसे पहले आगे और पीछे की दो गाड़ियों में से बहुत से गार्ड निकले जिन में से एक ने आकर बीच में खड़ी काली स्कोर्पियों का दर्वाजा खोला तो उसमें से एक अधेड उम्र का व्यक्ति अजीब सी मुस्कान देते हुए बाहर निकला और अपने अदगंजे सिर पर बचे गिने चुने बालों को हाथ से सेट करने लगा उसकी हलकी सी तोन निकली हुई थी और दिखने में भी वो कुछ खास नहीं था फिर वो गाड़ी की दूसरी तरफ पहुँचा और उसने गेट खोलकर अंदर बैठी महीला को अपना हाथ उस महीला ने एक फी की मुसकान देते हुए उसका हाथ थामा और बाहर की और आ गई उन्होंने बड़े ही सलीके से मैरून रंगी साड़ी पहनी हुई थी और बालों को जूड़े में बांध रखा था बड़ी ही सादगी से उन्होंने खुद को सजाया हुआ था उन्हें द के बटन खुले होने के कारण उसके सीने पर बना हुआ शेर का टैटू जलक रहा था उसके आंकों में एक अजीब सी चमक थी और चहरे पर एक व्यंगात्मक मुसकान इन तीनों ने अपने कदम एक साथ हवैली की और बढ़ा दिये उनके दोनों और सर्विंट्स हातों में इत्र और फूलों की थाल लेकर खड़े थे और लगातार उन पर बरसा रहे थे उन तीनों की नजर सामने पड़ी तो वहां रेखाजी हात में थाली लिए उनके स्वागत में खड़ी थी और उनके बगल में कृष्ण जी भी मुसकुराते हुए खड़े थे उस महीलाने जा बिल्कुल ठीक है हम भावी सा पर कृष्ण जी को उनकी बेहन ठीक तो बिल्कुल नहीं लग रही थी और वो हमेशा की तरह उनकी आँखों में चमक देखने की कोशिश कर रहे थे जो आज से 25 साल पहले हुआ करती थी फिर रेखा जी ने उनके पीछे देखा और कहा जमाई करती हैं वहां हम तो आगे ही रहते हमेशा उनकी ये बात सुनकर सक्षम उनके साथ ही जोरों से हस दिया वहीं रेखा जी उस शक्स की बातों में उसकी नीचता को साफ साफ तरीके से नाप सकती थी पर उन्होंने जादा ध्यान ना देते हुए उन तीनों की आरती उतारी औ रणावत मेंशन में एक आलीशान घर के एक कमरे के बाहर कुछ कार्ड्स एक छे से साथ साल की बच्ची के अगल बगल खड़े थे उनमें से एक ने उसकी तरफ देखते हुए बोला देखे बेटा आप अभी अंदर नहीं जा सकते तो इस पर उस बच्ची ने मू बनाते खेलना है और इतना कहते हुए वो जबरदस्ती कमरे की तरफ चली गई उनमें से एक गार्ड ने कहा यह भी नहीं यहां आई है ना सर के गुसे से वाकिव नहीं बस सर अपना गुसा इस पर ना निकाल दे और इतना कहकर वो सब ही उसके पीछे चले गए उस बच्ची ने ज अकाजा उन तक पहुंच नहीं पाया था शायद हलके सफेद बालों के साथ भी वो नौजवान ही लग रहे थे उस बच्ची के पीछे आए हुए गार्ड ने उस सक्ष की तरफ देखते हुए कहा सौरी सर हम अभी इने लेकर जाते हैं और इतना कहकर वो जैसे ही उस बच्ची की तरफ देखते हुए बोला अप बाबा को परिशान क्यों कर रही है चलिए आप ये सुन कर वो बच्ची परिशान होते हुए शक्ष की और देखते हुए बोली बाबा आप नहीं खेलेंगे अपना चश्मा उतारा और उस लड़की को अपनी गोद में उठाते ह हुए बोला क्यों नहीं खेलेंगे हमारी बच्ची से जरूरी काम थोड़ी है हमारे लिए यह सुन जहां वह बच्ची खिल खिला उठी वहीं दूसरी तरफ वहां खड़े हर गार्ड के चहरे पर हैरानी उभर आई आगे क्या होगा जानने के लिए सुनते रहे कहानी के लिए बाई एंटेक केर